एक दिन अकबर बीरबल के साथ शाही बाग में सेर कर रहे थे। दरबारी कारियों के अतरिक्त भी अकबर बीरबल के साथ समय व्यातीत करना पसंद करते थे क्यूंकि वे बीरबल को अपना आभिन मित्र मानते थे। बीरबल के साथ का सबसे बड़ा लाभाही होता था कि उसकी छुट्टीली बातों से समय अच्छा करता था। साथी बीरबल की अकलमंदी से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता था। उस दिन भी अकबर बाग में तहलते हुए बीरबल से हलके फुल के मिजाज में बातने कर रहे चलते चलते उनहें जमीन में पढ़ा हुआ बास का तुकड़ा दिखाई पढ़ा। उसे देखते ही अकबर के दिमाग में बीरबल की परिक्षा लेने का विचार कौंध गया। उनहों ने बास का वे तुकड़ा उठा लिया और उसे बीरबल को दिखाते हुए बोले का टुकड़ा देख रहे हो, तुम इसे बिना काटे छुटा करके दिखाओ, तुम मानू बीरबल ने बास का वे ए टुकड़ा ने हाथ में लेकर अकबर की और द्रिश्टी डाली, अकबर के होचो पर मुस्कराहट थी, बीरबल, अकबर का मन समझ गया, वह अकबर की हर भाव भंगिमा से परिचित था, अकबर अकसर ऐसे प्रश्ण बीरबल की बुद्धी के परिक्षन के प्रयुजन से पूछते थे, उस प्रश्ण का उतर सूचते हुए सहसा बीरबल के द्रिश्टी बाख के माली पर पड़ी, वह एक लंबा बास लेकर आम की पेड़ से आम तोड रहा था, फिर क्या? बीरबल ने आवाज देकर माली को अपने पास बुला लिया, माली के पास पहुचने पर बीरबल ने उससे लंबा बास मांग कर अपने दाएं हाथ में ले लिया, अकबर के द्वरा दिया हुआ बास का टुकड़ा पहले से ही उसके बाएं हाथ में था, माली के लंबे बास के सामनी अकबर का दिया हुआ बास का टुकड़ा छोटा था, उसे दिखाते हुए बीरबल अकबर से बुला, जहाँ नाह, देखे मैंने बिना काटे ही आपका दिया हुआ बास का टुकड़ा छोटा कर दिया, अकबर ने दोनों बांसों को देखा और ब